नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने आज देश का आम बजट पेश किया है और लगातार इस बजट की तारीफ हो रही है। जिस तरीके से सरकार की ओर से किसानों, महिलाओं और युवाओं को बड़ी सौगात इस बजट में मिली है। BJP लगातार इस बजट की तारीफ कर रही है। तमाम BJP के नेता ये दावा कर रहे हैं कि ये बजट भारत की अर्थव्यवस्था का स्केल बदलने वाला बजट होगा। भारत को आत्मनिर्भर बनाने में ये बजट बेहद मददगार साबित होगा। लेकिन वहीं बजट का ऐलान होते ही विपक्ष की बौखलाहट सामने आई है। तमाम विपक्षी नेता Modi सरकार पर हमलावर हो गए हैं। दरअसल राहुल गांधी से लेकर Mamata Banerjee और यहां तक कि आंदोलनजीवी राकेश टिकैत की बौखलाहट सामने आई, जहां एक तरफ विपक्ष ये दावा कर रहा है कि ये जो बजट है ये गरीबों का नहीं है बल्कि अमीरों को फायदा पहुंचाने वाला बजट है, तो वहीं राकेश टिकैत जैसे आंदोलनजीवी ये कह रहे हैं कि ये बजट कागज पर हितकारी दिखता है मगर जमीन पर नहीं है। तो इस तरीके की बयानबाजी लगातार देखने को मिल रही है। जाहिर तौर पर सरकार की ओर से जो बजट में घोषणाएं की गई हैं, जिस तरीके से आ, किसानों के लिए बड़ी घोषणाएं की गई हैं, इसके अलावा महिलाओं के लिए यानी नारी शक्ति को बढ़ाने के लिए घोषणाएं की गई हैं, युवाओं को नौकरी देने का वादा किया गया है, मेक इन इंडिया के तहत किस तरीके से भारत को आत्मनिर्भर बनाया जाए इसको लेकर लगातार सरकार की कोशिश रही है और बड़ी घोषणाएं इस बजट में की गई हैं। लेकिन वहीं विपक्ष को ये बजट रास नहीं आ रहा है। जाहिर तौर पर ये तमाम बड़ी घोषणाएं हैं जिस पर विपक्ष कहीं ना कहीं आ, हमलावर है। और आपको बता दें, Congress पार्टी की ओर से जो ट्वीट किए गए हैं उसमें ये कहा गया है कि दरअसल ये बजट में युवाओं की जीविका पर आपराधिक प्रहार किया गया है, उनके साथ विश्वासघात किया गया है। इतना ही नहीं, राहुल गांधी का ट्वीट सामने आया है जिसमें Congress नेता राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि Modi सरकार के बजट में कुछ भी नहीं है। मध्यम वर्ग, वेतन भोगी, गरीब और वंचित वर्ग, युवाओं, किसानों और एमएसएमई के लिए कुछ भी नहीं दिया गया है। तो राहुल गांधी ने या तो ये बजट नहीं देखा है या बजट में जो घोषणाएं की गई हैं वो राहुल गांधी ने नहीं देखी हैं, क्योंकि जिस तरीके से ये बड़े ऐलान सरकार की ओर से किए गए हैं और अब तक का सबसे बड़ा बजट है, करोड़ों की परियोजनाओं की सौगात जो है इस बजट में आ, सरकार देश को देने वाली है। लेकिन बावजूद इसके इस तरीके की ये बयानबाजी लगातार ये तमाम विपक्ष के नेता कर रहे हैं। राकेश टिकैत एक बार फिर से बौखलाए हैं क्योंकि किसानों के लिए सरकार ने बड़े ऐलान किए हैं। सरकार ने ये बड़ी घोषणा की है कि एमएसपी पर किसानों से अब रिकॉर्ड खरीदारी होगी और जब राकेश टिकैत से इस तमाम बजट से संबंधित सवाल किए गए तो राकेश टिकैत ने कहा कि एमएसपी पर कानून लाया जाए और कृषि कानूनों के रद्द हो जाने के बाद राकेश टिकैत लगातार इसी तरीके से हमलावर नजर आए हैं। उन्होंने कहा कि जब तक एमएसपी पर कानून नहीं लाया जाएगा तब तक अनाजों की खरीदारी में फर्जीवाड़ा होता रहेगा। इतना ही नहीं, जब राकेश टिकैत से ये सवाल किया गया कि दरअसल कृषि को अब कहीं ना कहीं डिजिटल तरीके से जोड़ने की कोशिश सरकार की रहेगी, तो इस पर उन्होंने तंज कसते हुए ये कहा कि हम कई सालों से इसकी वकालत कर रहे हैं। हमारी मांग है कि किसानों का जो बकाया है उसका भी अब डिजिटल तरीके से भुगतान किया जाए और साथ ही तेईस फसलों को डिजिटल से जोड़ देना चाहिए। ये राकेश टिकैत की ओर से कहा गया है। जाहिर तौर पर राकेश टिकैत ने जिस तरीके से इस पूरे आंदोलन में अपनी सियासी रोटियां सेकी हैं, लेकिन सरकार ने किसानों के हित में जो फैसला लिया था वो किसानों के हित में ही वापस ले लिया गया। कृषि कानूनों को वापस लेने का फैसला किया और उसके बाद से लगातार सरकार का फोकस जो है वो छोटे किसानों पर है। किस तरीके से उनकी आय दुगनी की जाए, किस तरीके से उनकी खेती की उपज बढ़ाई जाए और इस पूरे भाषण में, इस पूरे बजट में कहीं ना कहीं किसानों के आ, का ख्याल जो है वो सरकार की ओर से रखा गया है। लेकिन राकेश टिकैत को ये घोषणाएं रास नहीं आ रही हैं। यही वजह है कि इस तरीके से वो सरकार पर हमलावर हो रहे हैं और कह रहे हैं कि ये बजट कागज तक बेहतर है, लेकिन जमीनी तौर पर ये बजट अच्छा नहीं है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee भी बजट को देखकर जिस तरीके से बौखलाई, जिस तरीके से उनका बयान सामने आया है, उन्होंने कहा है कि आम लोगों के लिए जीरो बजट है, बिग वर्ड्स मीनिंग नथिंग में हार गई सरकार, इस तरीके से उनकी तरफ से बयान दिया गया है। तो आपको बता दें, वहीं दूसरी ओर लगातार BJP इस बजट को अच्छा बता रही है। तमाम नेताओं के ट्वीट सामने आ रहे हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि ये देश की अर्थव्यवस्था की स्केल को बेहतर करेगा और कहीं ना कहीं भारत को आत्मनिर्भर बनाने में ये बजट मदद करेगा। लेकिन विपक्ष की बौखलाहट को अब कहीं ना कहीं नीति आयोग के सीईओ और इसके अलावा तमाम जो आ, कहीं ना कहीं बड़ी कंपनीज के एमडी हैं, डायरेक्टर हैं, उनकी तरफ से जो बयान सामने आ रहे हैं वो बता रहे हैं कि आखिर किस तरीके से ये बजट जो है ये आम नागरिक के लिए, ये देश के लिए एक अच्छा बजट है। आपको बता दें, नीति आयोग के जो सीईओ हैं अमिताभ कांत, उनका बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ये बहुत ही प्रगतिशील और दूरदेशी बजट है। ये भारत को उसके सतत विकास के अगले चरण के लिए तैयार करता है। उन्होंने कहा है कि ये पिछले साल के बजट की निरंतरता है और बजट का असली आकर्षण पूंजीगत व्यय पर इसका का भारी विस्तार है। यानी जिस तरीके से घोषणाएं बजट में की गई हैं, जिस तरीके से अलग अलग सेक्टर के लिए कहीं ना कहीं करोड़ों रुपए जो हैं वो निवेश सरकार की ओर से किए गए हैं, इस तरीके से उन्होंने इस बजट को अच्छा बताया है। इसके अलावा बीएसई के एमडी आशीष चौहान का बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ये जो बजट है ये बेहद संतुलित बजट है। ऐसा नहीं है कि देश के पांच राज्यों में चुनाव हैं और कहीं ना कहीं चुनावी घोषणाएं सरकार की ओर से की गई हैं, बल्कि एक बजट जो पूरे साल को ख्याल में रखते हुए, देश की अर्थव्यवस्था को ख्याल में रखते हुए सरकार की ओर से पेश किया गया है। और यही वजह है कि उन्होंने इस बजट को बेहद संतुलित बजट करार दिया है और कहा है कि ये विकास उन्मुख नीतियों के लिए खर्च को बढ़ावा देता है, जो रोजगार पैदा करता है, विनिर्माण को बढ़ावा देते हैं, कृषि अर्थव्यवस्था और बुनियादी ढांचे के निर्माण में मदद करते हैं। उन्होंने कहा है कि अगर संक्षेप में इस बजट को परिभाषित किया जाए तो ये शॉर्ट टर्म बूस्ट और लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चर जो का मिश्रण है, ये वो बजट है। तो साफ तौर पर तमाम जो अलग-अलग कंपनीज के एमडी हैं, जो तमाम सीईओ हैं, वो इस बजट की तारीफ कर रहे हैं। इसके अलावा एफआईसीसीआई इंडिया के जो अध्यक्ष हैं संजीव मेहता, उनका भी बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि व्यापार के नजरिए से अगर देखा जाए तो दो चीजें, कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसी और कंसिस्टेंसी ऑफ टैक्स रेट महत्वपूर्ण है, इसलिए वित्त मंत्री जी को मैं धन्यवाद देता हूं, उन्होंने इसमें ज्यादा बदलाव नहीं किए हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो बजट है ये हर वर्ग का ख्याल इस बजट में रखा गया है, लेकिन ये बजट देखकर विपक्ष की बौखलाहट बढ़ी हुई है और यही वजह है कि तमाम विपक्षी नेता लगातार इस बजट को लेकर Modi सरकार पर हमलावर हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इस बजट में न सिर्फ किसी एक खास वर्ग का ख्याल रखा गया है, बल्कि तमाम सुविधाओं की घोषणा जो है वो सरकार की ओर से की गई है, फिर चाहे वो ई पासपोर्ट की बात हो या फिर 5G सुविधा देने की बात हो या फिर गांव तक इंटरनेट की सुविधा पहुंचाने की बात हो। महिला शक्ति के लिए तीन योजनाएं सरकार लेकर आने वाली है। 60 लाख नौकरियां मेक इन इंडिया के तहत सरकार देगी। ये तमाम बड़ी घोषणाएं हैं जो सरकार की ओर से की गई है और यही वजह है कि लगातार BJP के जो तमाम बड़े लीडर्स हैं, फिर चाहे वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath हों या तमाम केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू हों या फिर स्मृति ईरानी हों, उनकी तरफ से इस बजट को लेकर ट्वीट किया जा रहा है और केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन और साथ ही देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi को वो बधाई दे रहे हैं। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath का भी बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ये बजट किसानों की सालों से चली आ रही मांग को पूरा करते हैं और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि देश की अर्थव्यवस्था को ऊंचाई देने वाला ये बजट है।
60 लाख नौकरियों के ऐलान से UP को भी फायदा होगा, क्योंकि जाहिर तौर पर अगर 60 लाख नौकरियां सरकार देंगी तो उसमें उत्तर प्रदेश के युवा भी शामिल होंगे। बजट में महिला सशक्तिकरण पर प्रावधान है, जिस तरीके से तीन बड़ी योजनाएं सरकार लेकर आने वाली है। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने भी इस बजट को अच्छा बताया है। उन्होंने कहा है कि गरीबों के लिए, मिडिल क्लास के लिए और सबके लिए ये बहुत अच्छा बजट है। कहीं ना कहीं विपक्ष को अब तमाम ये BJP के नेता बड़ा जवाब दे रहे हैं कि किस तरीके से इस बजट में हर एक वर्ग का ख्याल रखा गया है। आपको ये भी बता दें कि गरीबों के लिए बड़ी घोषणा सरकार की ओर से की गई है। 80 लाख घर गरीबों को सरकार देगी इस साल में, ये बड़ी जो ऐलान है ये किया गया है। लेकिन राहुल गांधी और जब Mamata Banerjee जैसे नेता ये कहते हैं कि ये बजट जो है ये पूरी तरीके से शून्य है, इसमें किसी के लिए कुछ भी नहीं है, तो शायद उन्होंने बजट नहीं देखा है। ये सरकार की इन तमाम घोषणाओं को देखकर भी वो नजरअंदाज कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से ये बड़े ऐलान किए गए हैं साफ तौर पर दिखाता है कि किस तरीके से भारत के अमृतकाल का एक खाका सरकार ने तैयार करने की ये पूरी योजना बनाई है। और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी का जो ट्वीट आया है उसमें उन्होंने यही कहा है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi और साथ ही वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने जिस तरीके से ये बजट पेश किया है, इसमें भारत की भविष्यवादी आत्मनिर्भर भारत का बजट के लिए भारत के अमृतकाल का खाका तैयार किया गया है। मल्टी मॉडल इंफ्रा और निवेश के लिए नए रास्ते पर जोर देकर भारत को उभरती वैश्विक अर्थव्यवस्था के केंद्र में रखेगा भारत। ये इस तरीके से उन्होंने जाहिर तौर पर इस बजट को अच्छा करार दिया है। तो एक तरफ तमाम विपक्षी नेता हैं जो लगातार Modi सरकार पर इस बजट को लेकर हमलावर हैं, लेकिन वहीं अब कहीं ना कहीं इस बजट की तारीफ भी हो रही है और लोग साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से ये माना जा रहा था कि देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हैं और इन चुनावों के बीच सरकार कोई ऐसी घोषणाएं कर सकती है कि जिससे जनता को लुभाने का प्रयास किया जाए, लेकिन ऐसी कोई घोषणा सरकार की ओर से नहीं की गई है। Income Tax में कोई कटौती नहीं की गई है और जिस तरीके से ये हर एक वर्ग के लिए तमाम बड़ी योजनाओं की सौगात प्रधानमंत्री Narendra Modi और केंद्रीय मंत्री nirmala sitharaman की ओर से इस बजट में दी गई है, ये बताता है कि किस तरीके से सरकार का फोकस न सिर्फ इन पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव पर है, बल्कि देश की अर्थव्यवस्था कमजोर नहीं पड़नी चाहिए, देश की अर्थव्यवस्था को किस तरीके से बेहतर किया जाए इस पर सरकार का फोकस है। और ये जो बजट आज पेश किया गया है कहीं ना कहीं ये इसका बड़ा उदाहरण है। यही वजह है कि लगातार तमाम कंपनीज के जो डायरेक्टर हैं, जो सीईओ हैं, वो अब इस बजट की तारीफ कर रहे हैं, लेकिन विपक्ष की बौखलाहट ये बता रही है कि आखिर ये बजट उन्हें कितना खटक रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।